सबसे पहले एक ज़रूरी बात, जो भी करंट अफेयर आपने पढ़ा है उसका टेस्ट होना एक बहुत ज़रूरी है, ताकि आपको पता चले कि आपको याद भी है या भूल गए। तो टोटल यहाँ पे 10 सवाल होंगे और हर सवाल पे सोचने के लिए 5 सेकंड आपको मिलेंगे। और ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। और पूरे जनवरी का मस्ट इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर बन रहा है वो यहाँ पे ऐड किया गया है। लास्ट में आप हमें बता सकते हैं कि 10 में से कितना आपने सही किया। तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में सामान्य श्रेणी को यानी जनरल कैटेगरी को 10% आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? आपका समय शुरू होता है अब। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी यानी गुजरात। जनरल कैटेगरी को 10% आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य गुजरात बन गया है। अब गुजरात के बारे में कुछ जान लेते हैं दोस्तों। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और वहाँ के सीएम विजय रूपाणी हैं और वहाँ के वर्तमान गवर्नर कौन है? OP Kohli. Question number two, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने यानी चीफ मिनिस्टर ने वन फैमिली वन जॉब योजना की शुरू की है? सोचने के लिए आपके पास समय शुरू होता है अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री ने वन फैमिली वन जॉब योजना की शुरुआत की है। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है और वर्तमान में सिक्किम के जो सीएम हैं वो है पवन कुमार चामलिंग। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में अमा घरे एलईडी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? सोचने के लिए समय शुरू होता है अब। Option C is the right answer. और इस योजना के तहत उड़ीसा के हर परिवार को चार एलईडी बल्ब दिए जाएंगे। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि उड़ीसा के सीएम कौन है वर्तमान में, तो वो है श्री नवीन पटनायक। अब चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में सुत्सेंग चैंग किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? सोचने के लिए समय शुरू होता है अब। Option C is the right answer यानी ताइवान के नए प्रधानमंत्री सुत्सेंग चेन को बनाया गया है। एक ज़रूरी बात दोस्तों कि आप काउंट जरूर करते रहिएगा कि 10 में से कितना आप सही कर पा रहे हैं। लास्ट में तो मैं आपको आंसर दे ही दे रहा हूं, लेकिन उससे पहले आप गिनते रहिए कि आप कितना सही कर पा रहे हैं। और वीडियो को जाते जाते लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो अभी छः सवाल और हैं, देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में समुद्री मुद्दों पर भारत और किस देश के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, समुद्री मुद्दों पर भारत और डेनमार्क के बीच में एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं। अब ये एमओयू होता क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। और ये एक फॉर्मल एग्रीमेंट होता है, रिटन एग्रीमेंट होता है दो देशों के बीच में, जैसा कि अभी डेनमार्क के साथ इंडिया का हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में इसरो ने कब तक भारत के पहले मानवयुक्त मिशन को लॉन्च करने की घोषणा की है? Option B is the right answer, यानी 2021 तक इसरो ने भारत के पहले मानवयुक्त मिशन को लॉन्च करने की घोषणा की है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और अभी हाल ही में इसरो के नए अध्यक्ष के सिवान को बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है, यानी कि सबसे ज़्यादा पावरफुल पासपोर्ट किस देश का है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जापान। अगर बात करें जापान की राजधानी की तो जापान की राजधानी टोक्यो है, यहाँ की मुद्रा येन है और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर शिंजो अबे हैं। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में आरबीआई ने किस देश को 400 मिलियन डॉलर प्रदान करने पर सहमति व्यक्त की है? सही जवाब है श्रीलंका, यानी option C is the right answer. Question number nine, हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? सही जवाब है पुणे, यानी option A is the right answer. दसवां और अंतिम सवाल, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? Option B is the right answer, यानी 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया था। अब सवाल उठता है कि 12 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस? दोस्तों क्योंकि 12 जनवरी अठारह को स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था और उन्हीं के हेतु ये राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अब जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने सवालों का सही जवाब दिया, यानी कितने सवाल आपको 10 में से आ रहे थे, क्योंकि ये सारे के सारे सवाल जनवरी के करंट अफेयर से रिलेटेड थे। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।